हेलो स्टूडेंट्स, जैसे कि लास्ट वीडियो से हम Spherical Mirrors के बारे में पढ़ रहे हैं और स्फेरिकल मिरर से रिलेटेड कुछ टर्म्स की भी हमने बात की थी, जिनके बारे में डिस्कस करना, जिनके बारे में समझना बहुत ज़रूरी हो जाता है जब हम स्फेरिकल मिरर से डील करते हैं। फॉर एग्जांपल, हमने पोल क्या है स्फेरिकल मिरर में, centre of curvature, radius of curvature और जो फोकस है, फोकस पॉइंट है या फोकल लेंथ है स्फेरिकल मिरर में वो क्या होती है, वो सब हमने डिस्कस किया था। और आप सब प्लेन मिरर कैसी इमेज बनाता है किसी भी ऑब्जेक्ट की, जब भी आप प्लेन मिरर के सामने खुद खड़े हो जाते हैं या उसके सामने कोई ऑब्जेक्ट रखते हैं तो प्लेन मिरर आपको कैसी इमेज उसकी शो करेगा वो आप सब जानते हैं। और हम इसके बारे में भी इससे पहले वाली वीडियो में कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं। लेकिन क्योंकि जब हम स्फेरिकल मिरर के बारे में बात कर रहे हैं तो अब हमारे लिए ज़्यादा ज़रूरी ये है कि अब हम ये जानें कि स्फेरिकल मिरर किसी भी ऑब्जेक्ट की कैसी इमेज बनाकर आपको देगा। तो उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो इस आज हमारा टॉपिक है ये representation of images formed by spherical mirrors using ray diagrams. Ray diagrams को यूज़ करके आ, हम ये देखेंगे कि स्फेरिकल मिरर किस तरह की इमेज बनाते हैं, उसको हम रिप्रेजेंट करना भी सीखेंगे। आ, वैसे तो जैसे इस बुक में आपके एन सी ई आर टी की बुक में एक एक्टिविटी दी हुई है कि किस तरह से आप अलग अलग पोजीशन पर ऑब्जेक्ट को रख के कनकेव मिरर से देख सकते हैं कि कैसी इमेज वो उस ऑब्जेक्ट की शो करेगा। फॉर एग्जांपल, आपको इसके लिए सबसे पहले कनकेव मिरर या कन, कन्वेक्स मिरर दोनों का फोकस जो है, प्रिंसिपल फोकस, वो पता करना ज़रूरी होगा और वो आप पता कर सकते हो किसी भी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का एक पॉइंट इमेज बनाकर, जैसे कि हमने डिस्कस किया था कि जब सन के सामने हम कनकेव मिरर को करते हैं तो कैसे उसकी एक शार्प इमेज पेपर पर बनती है, तो वहाँ उससे धुआँ उठना शुरू हो जाता है। तो हमने कहा था कि जो ये जो पॉइंट है कनकेव मिरर से दूर, ये है कनकेव मिरर का प्रिंसिपल फोकस और जो डिस्टेंस है वो है फोकल लेंथ। तो इस तरह से आप बिल्कुल इसी तरह से आप किसी भी कनकेव मिरर का प्रिंसिपल फोकस पता लगा सकते हैं। और जब आपको वो पता चल जाता है तो आप उससे रिलेटेड आपको देखना है कि आप इमेज को कहाँ रख रहे हैं, प्रिंसिपल फोकस से दूर रख रहे हैं या आप उसको प्रिंसिपल फोकस के नज़दीक रख रहे हैं और कितने डिस्टेंस पर रख रहे हैं। तो आप देख सकते हो कि वो कनकेव मिरर आपको अलग अलग डिस्टेंस पर ऑब्जेक्ट रखने पर कैसी इमेज उनकी बनाकर दिखाता है। लेकिन आप अगर वैसा नहीं करना चाहते हैं, इमेज वैसा नहीं देखना चाहते हैं, तो हम उसको पेपर पर रे डायग्राम की हेल्प से रिप्रेजेंट भी कर सकते हैं कि वो कैसी इमेज बनाकर दिखाएगा। ठीक है, तो रे डायग्राम क्या है? रे डायग्राम है कि जो लाइट रेज जब मिरर पर पड़ती हैं, हम यहाँ पर रे डायग्राम में क्या रिप्रेजेंट करेंगे कि जब किसी भी मिरर पर, जैसे कि कनकेव मिरर है, इस पर जब लाइट रेज पड़ेंगी, ये अगर इसका प्रिंसिपल एक्सिस है, इस पर जब लाइट रेज पड़ती हैं अलग अलग डायरेक्शन से, इस तरह से पड़ती हैं या इस तरह से पड़ती हैं, तो वो लाइट रेज इससे रिफ्लेक्ट होने के बाद किस डायरेक्शन पर जाएंगी, किस डायरेक्शन में जाएंगी और कहाँ पर जाकर हमें उस ऑब्जेक्ट की इमेज देखने को मिलेगी। तो इस तरह से जब हम रेज को लाइंस के थ्रू बनाएंगे, डायग्राम के फॉर्म में प्रेजेंट करेंगे, तो ये आपका होगा रे डायग्राम। ठीक है, तो रे डायग्राम बनाने के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, तो वो हम अब डिस्कस करेंगे इसमें। To construct the ray diagram, in order to locate the image of an object, an arbitrarily large number of rays emanating from point could be considered. तो मान लो कोई भी ऑब्जेक्ट है, कनकेव मिरर के सामने आपने कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रखी है, तो उस ऑब्जेक्ट को आपने, ऑब्जेक्ट बड़ी है, आप किसी भी ऑब्जेक्ट को मिरर के सामने रखते हो तो ऑब्जेक्ट तो बड़ी ही होगी, पॉइंट सोर्स तो वो हो ही नहीं सकता कि जिसमें से जो सिर्फ एक पॉइंट की बनी हुई हो, नेचुरली वो ऑब्जेक्ट बड़ी होगी। कोई भी ऑब्जेक्ट है, मान लो ये मैं ऑब्जेक्ट अगर रख रही हूँ, तो इस ऑब्जेक्ट को, ये एक, इसको हम बोल रहे हैं extended source, extended light source, यहाँ से रेज निकलेंगी। ठीक है, इसमें से रेज निकल रही हैं, तो ये बड़ा है इसलिए इसको हमने एक्सटेंडेड सोर्स बोला है। हम मान सकते हैं कि ये कई सारे पॉइंट सोर्सेज का बना हुआ है, कई सारे पॉइंट हैं इसमें, और हर पॉइंट अपने आप में एक पॉइंट सोर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो हर पॉइंट में से कई सारी रेज निकलती हैं, अलग-अलग डायरेक्शन में रेज निकलती हैं। ठीक है, और उनमें से कौन सी रेज कनकेव मिरर पर पड़ेंगी, और जब वो उसके ऊपर पड़ेंगी तो उसके बाद उनका रिफ्लेक्शन होगा, और रिफ्लेक्शन होने के बाद वो कौन सी डायरेक्शन में जाएंगी। यही इसमें बताया हुआ है कि in order to locate the image of an object, हम ये मानते हैं कि एक पॉइंट से कई सारी रेज को हम निकलते हुए देख सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। An arbitrarily large number of rays emanating from a point could be considered. ये अगर पॉइंट है तो इसमें से कई सारी रेज हम कंसीडर कर सकते हैं कि इसमें से बहुत सारी रेज निकल रही हैं और अलग-अलग डायरेक्शंस में निकल रही हैं। ठीक है, however it is more convenient to consider only two rays. लेकिन अब इतनी सारी रेज हैं, आप इन सभी की रिफ्लेक्शन क्या शो करोगे कनकेव मिरर से? नहीं, हम इनमें से मेनली दो ही रेज को चूज़ करेंगे, उन्हीं को ही देखेंगे हम कि जब वो कनकेव मिरर से रिफ्लेक्ट होंगी तो वो कहाँ जाएंगी और कैसी इमेज वो ऑब्जेक्ट की बनाएंगी।
इसको मैं आपको अच्छे से बिल्कुल एक्सप्लेन करके समझाऊँगी। अगर आपको कोई भी डाउट अभी हो रहा है तो वो आपको आगे की एक्सप्लेनेशन से बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। तो जैसा कि हमने पढ़ा कि किसी भी पॉइंट से हम ये मान सकते हैं कि बहुत सारी रेज निकल रही हैं, लेकिन हम सिर्फ दो ही रेज को कंसीडर करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको फोर रेज बताई हैं कि आप उन फोर रेज में से किन्हीं भी दो रेज को अपनी कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो ये देखिए, मैं आपको डायरेक्टली इसके थ्रू ही समझाती हूँ तो ये आपको समझ आएगा कि जैसे कि ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है कनकेव मिरर। आपने ध्यान रखना है कि आप एक कंपास लेकर, अ, उससे कनकेव मिरर बनाएंगे, ठीक है। और जहाँ पर आप उस कंपास, अ, की नीडल रखेंगे वो क्या है, उसका सेंटर है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है। और ये पोल है, ये जो पॉइंट है ये पोल है, पोल और सेंटर के बिल्कुल एग्जैक्टली बीच में क्या है, प्रिंसिपल फोकस है, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, ये हमारा कनकेव मिरर है। तो हम जो फोर रेज हैं वो कौन-कौन सी रेज हम चूज़ कर सकते हैं। फर्स्ट रे क्या है कि कोई भी ऑब्जेक्ट है कहीं पर भी वो रखी हुई है, हम मान सकते हैं कि उसका जो हम उस ऑब्जेक्ट का कोई भी हमने एक पॉइंट ले लिया, ठीक है। यहाँ मैं ऑब्जेक्ट नहीं दिखा रही हूँ, यहाँ मैं ऐसे एक पॉइंट ले लेती हूँ। उस पॉइंट में से कई सारी रेज निकल सकती हैं, लेकिन हमने क्या कहा कि हम चार रेज ही डिस्कस करेंगे। तो पहली रे हम कौन सी ले रहे हैं जो कि प्रिंसिपल फोकस के पैरेलल आएगी और प्रिंसिपल एक्सिस के। ये हमारा क्या है, ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है। तो एक रे हम वो देखते हैं जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, और जब इसका रिफ्लेक्शन होगा तो ये कहाँ जाएगी, इसका रिफ्लेक्शन होने के बाद ये ट्रू है, ये, आ, मतलब कि कोई आर्बिट्रेरी मैं आपको इमेजिन, इमेजिनरी कुछ नहीं बता रही हूँ कि ऐसा होगा, ये रिफ्लेक्शन के बाद यहाँ जाएगी। एक्चुअल में ऐसा होता है जो मैं आपको बता रही हूँ। क्या होता है कि जब ये कनकेव मिरर पर पड़ेगी तो यहाँ से रिफ्लेक्ट होगी। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन आपने पढ़े हैं। लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में जो एक लॉ है वो क्या है कि कोई ऑब्जेक्ट जो प्लेन मिरर के लिए है ना laws of reflection, same laws of reflection spherical mirrors के लिए भी हैं। जब इस पर कोई लाइट रे स्ट्राइक करती है तो वो नॉर्मल के साथ जितना इंसिडेंट एंगल बनाती है उतना ही बनाते हुए वो रिफ्लेक्ट हो जाती है। ये आपने पढ़ा हुआ है, बिल्कुल वैसा ही Spherical Mirrors में भी होता है। इस पॉइंट पर अगर आप एक नॉर्मल ड्रॉ करोगे तो उस नॉर्मल के साथ इस रे ने जितना एंगल बनाया, जब वो उतना ही एंगल बनाते हुए जाएगी तो वो प्रिंसिपल फोकस में से पास हो जाएगी, ठीक है। अब इसको दोबारा से समझिए। फर्स्ट रे हम वो ले रहे हैं जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही है, उस पॉइंट सोर्स से निकलकर प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जा रही है, और जब उसका रिफ्लेक्शन होता है कनकेव मिरर से तो वो फोकस में से, प्रिंसिपल फोकस में से पास हो जाती है रिफ्लेक्शन के बाद।
ठीक है, तो ये हो गई हमारी फर्स्ट रे। सेकंड रे क्या है? सेकंड रे है जो कि प्रिंसिपल फोकस में से ही जा रही है। ये हमारा पॉइंट हमने चूज़ किया था, इस पॉइंट से वो रे प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी। ठीक है, और यहाँ से रिफ्लेक्शन के बाद ये रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। एरो लगाने बहुत ज़रूरी हैं क्योंकि ये एरो आपको बताएंगे आपकी रेज की डायरेक्शन क्या है, इंसिडेंट रे की डायरेक्शन क्या है और रिफ्लेक्टेड रे की डायरेक्शन क्या है। ठीक है, तो आपने क्या देखा कि जो रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल फोकस में से पास हो जाती है, और जो रे प्रिंसिपल फोकस में से जाती है वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती है। दोनों अपोजिट हैं। तीसरी रे, तीसरी रे वो है जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होती है। तीसरी रे वो है, यहाँ थोड़ा सा, because मैं कंपास यूज़ नहीं कर रही हूँ तो थोड़ा सा पॉइंट्स इधर उधर हो सकते हैं, लाइंस थोड़ी बहुत साइड पे हो सकती हैं, तो आप इसको माइंड नहीं करना क्योंकि आप जब बनाकर देखोगे तो आपका बिल्कुल एग्जैक्ट बनेगा कंपास और, अ, पेंसिल की हेल्प से, और स्केल को भी यूज़ करना है आपको। तो एक तीसरी रे हम क्या ले रहे हैं, ये फर्स्ट रे थी हमारी, ये सेकंड रे है और ये हमारी थर्ड रे है जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से जाती है। ठीक है, और रिफ्लेक्शन के बाद इसका क्या होता है, ये इसी, इसी बिल्कुल रास्ते पर वापस आ जाती है। क्यों ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से जो रे गई है प्रिंसिप, कनकेव मिरर पर जाकर उसने, इंसिडेंट हुई है, वो अगर आप देखोगे तो वो इस पॉइंट पर नॉर्मल है। नॉर्मल यानी कि वो इस पर 90 डिग्री का एंगल बना रही है। ठीक है, मतलब कि नॉर्मल के अकॉर्डिंग, अकॉर्डिंग है, नॉर्मल के साथ तो 0 डिग्री का एंगल है उसका। जैसे ये है ना आपका प्लेन मिरर से आप समझो कि ये हमारा नॉर्मल है ना, तो अगर आप इसको कनकेव मिरर मान लेते हो और इस पॉइंट पर हमारी ये रे जो जा रही है, ये रे आई है सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होकर, तो अब जो इसके पैरेलल जाएगी, इसी के ऊपर से जाएगी, बिल्कुल इसके साथ साथ जाएगी, वो तो इसी डायरेक्शन में वापस आएगी, क्योंकि इसने इसका इंसिडेंट एंगल भी ज़ीरो है तो रिफ्लेक्टेड एंगल भी ज़ीरो ही होगा। तो यहाँ पर इसलिए इंसिडेंट एंगल इसका ज़ीरो होने के कारण रिफ्लेक्टिंग, रिफ्लेक्टिंग, सॉरी, रिफ्लेक्टेड एंगल भी ज़ीरो होता है और वो इसी एंगल बनाते हुए इसी लाइन पर ही वापस आ जाती है। तो ये हमारी हो गई थ्री रेज जो हमने चूज़ की हैं। और यहाँ पर मैं अभी आपको सिर्फ कनकेव मिरर के बारे में बता रही हूँ। अगर आप इसको एक एक करके देखना चाहते हैं तो एक एक करके भी आप देख सकते हो। ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस है, ये हमारा कनकेव मिरर है, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये प्रिंसिपल फोकस, ये पोल है। एक रे जो पॉइंट सोर्स से आ रही है प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल, वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल फोकस में से पास हो जाती है, ठीक है। और दूसरी रे जो प्रिंसिपल फोकस में से जाती है वो रिफ्लेक्शन के बाद प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती है। और तीसरी रे जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से जाती है वो रिफ्लेक्शन के बाद इसी रूट पर वापस आ जाती है। तो ये तीन रेज हमने किसके बारे में डिस्कस किए हैं, कनकेव मिरर के बारे में। तो यहाँ आप ये देखो कि अब हमें ये क्या पता चलेगा, कैसे पता चलेगा कि इमेज कहाँ पर बनी है। बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। जहाँ पर रिफ्लेक्शन के बाद, आफ्टर रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन के बाद where the reflected rays meet, that point indicates the position of image. ये आपको ध्यान रखना है। जहाँ पर रिफ्लेक्टेड रेज मिलती हैं वो पॉइंट आपको बताएगा कि यहाँ पर इमेज बनी है। तो यहाँ आप देखो जो हमने तीन रेज ली थी वो तीनों रेज एक ही पॉइंट पर मिली है। कौन से पॉइंट पर? यहाँ पर रिफ्लेक्शन के बाद। तो इसका मतलब जो हमारी इमेज है वो यहाँ पर बनेगी इस पॉइंट पर, ठीक है। तो यहाँ पर हमने अगर हम कोई दो रेज भी लेते तो वो भी यहीं पर मिल रही थी, जब हमने तीसरी ले ली तो वो भी यहीं पर ही मिल रही थी, ठीक है। तो यानी कि आप इनमें से कोई भी दो रेज को चूज़ कर सकते हो जो आपको कन्वीनियंट हो, क्योंकि यहाँ हमने जो ऑब्जेक्ट है उसकी पोजीशन नहीं दिखाई है, ऑब्जेक्ट को हमने कहीं दूर मान लिया है, ठीक है, उसकी हमने पोजीशन यहाँ पर नहीं ली है। लेकिन कई बार जैसे जैसे हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन चेंज करते हैं, कई बार हम इन तीनों में से कोई एक रे ड्रॉ करके अपना, अ, रिफ्लेक्टेड रे बनाने में अपने आप को, अ, अनेबल समझते हैं कि हम नहीं बना पाएँगे। अगर हम इसमें इस ये वाली रे को लेकर चलें तो हमारी रिफ्लेक्शन के बाद ये कहाँ जाएगी, तो हम ये सोच में पड़ जाते हैं। तो आपको उस रे को छोड़कर आप दूसरी वाली रे कंसिडर कर सकते हो। ये तीन रेज है ना, इनमें से मान लो आप दो लेकर चल रहे हो, एक जो पैरेलल जा रही है प्रिंसिपल एक्सिस के और दूसरी जो फोकस में से जा रही है, आप मान लो इन दोनों को लेकर चलते हो। लेकिन अगर मान लो आपका फोकस पीछे रह गया, ऑब्जेक्ट जो है वो आगे रखी हुई है, तो आप इसमें से सोचते हो कि हम कैसे इसको यहाँ पर लेकर जाएँ, तो आप तीसरी रे कंसीडर कर सकते हो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होगी, ठीक है। तो ये तीन रेज हमने डिस्कस की हैं कनकेव मिरर के बारे में। फोर्थ रे जो रह गई है उसको मैं आपको अलग से बताऊंगी।
ये प्रिंसिपल एक्सिस है, ये कनकेव मिरर है, बहुत ही इजी है फोर्थ रे। ये मैं तो वैसे ही बना रही हूँ कहीं पर भी ये सेंटर ऑफ कर्वेचर और प्रिंसिपल फोकस, लेकिन आपको मैंने पहले भी बताया स्टार्टिंग में भी कि कंपास की जहाँ पर आप नीडल रखोगे वो आपका सेंटर ऑफ कर्वेचर है। ये जो पॉइंट है जो आपने कनकेव मिरर बनाया है, इसका जो point principal focus principal axis पर पड़ रहा है वो पोल है। पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर के बिल्कुल सेंटर में आपने क्या बनाना है, फोकस बनाना है, प्रिंसिपल फोकस। तो फोर्थ रे जो है, फोर्थ रे वो है जो कि इस पॉइंट पर इंसिडेंट होती है सीधा पोल पर, जैसे ये, ठीक है। अब ये वाला जो पॉइंट है ना, यहाँ पर जो इंसिडेंट हुई है, तो आप ये देखो यहाँ कितना एंगल इसने बनाया, इतना ही एंगल बनाते हुए यहाँ से रिफ्लेक्ट हो जाएगी। फोर्थ रे ये है, ठीक है। आपको इस रे को बनाते हुए ये नहीं देखना कि ये फोकस में से पास होगी या सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होगी, कुछ भी नहीं देखना। आपकी कोई ऑब्जेक्ट है, मान लो यहाँ पर ये मैंने बनाया, ये मैंने ऑब्जेक्ट रख दी यहाँ पर, आपने इसमें सेंटर ऑफ कर्वेचर और फोकस कुछ नहीं दिखाया है फिलहाल, लेकिन दिखाना ज़रूरी है जब भी आप रे डायग्राम बनाओगे तो। लेकिन अगर आपने फोर्थ वाली रे चूज़ करी है तो ये आपकी ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का हमने जो पॉइंट लिया ना, मान लो ये वाला हमने मान लिया, तो इस पॉइंट से आपने ये सीधी रे यहाँ पर लगानी है पोल पर, और उतना ही एंगल बनाते हुए आपने कंपास से मेज़र करके, सॉरी आपको इसको प्रोटेक्टर से मेज़र करके आपने उतना ही एंगल बनाते हुए ये रिफ्लेक्टेड रे यहाँ पर बना देनी है, ठीक है। इसमें आपको ना तो सेंटर ऑफ कर्वेचर देखने की ज़रूरत थी, ना ही यहाँ पर आपको प्रिंसिपल फोकस देखने की ज़रूरत थी, लेकिन बनाना ज़रूर है। जब भी आप ये रे डायग्राम बनाओगे आपको इसमें कनकेव मिरर है, है चाहे कन्वेक्स मिरर है, आपको उनका प्रिंसिपल एक्सिस पर centre of curvature as well as principal focus show करना बहुत ज़रूरी है, उसको पॉइंट करना बहुत ज़रूरी है। तो ये हमने शो किया था कनकेव मिरर के बारे में कि जब आप उसके रे डायग्राम बनाओगे तो कौन सी फोर रेज हम ले सकते हैं, कौन सी फोर रेज को हम चूज़ कर सकते हैं, और उनमें से मेनली आपको दो ही रेज रेज चूज़ करनी है, आप चाहें तो तीन भी ले सकते हो, जैसा आपको कन्वीनियंट लगे उसके अकॉर्डिंग आपने करना है। अब हम देखते हैं कन्वेक्स मिरर के केस में। कन्वेक्स मिरर में जब हम रे डायग्राम बनाते हैं तो ये फोर रेज किस तरह से रिफ्लेक्ट होती हैं। तो कन्वेक्स मिरर के बारे में आप जानते हो कि जैसे ये तो कनकेव मिरर है जिसमें कि रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन की कौन सी है, अंदर की तरफ धंसी हुई है, ठीक है, ये वाली ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस है। लेकिन जो कन्वेक्स मिरर है उसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस कौन सी है, जो बाहर की तरफ उभरी हुई है और अंदर वाला जो पार्ट है वो धसा, वो क्या है, पॉलिश्ड है, ठीक है। तो हमें जो रिफ्लेक्शन होगी वो कहाँ से होगी, वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस से होगी। तो हमें जिस तरफ ऑब्जेक्ट रखनी है उधर हमें कन्वेक्स मिरर की रिफ्लेक्टिंग सरफेस शो करनी है। तो अब हम one by one convex mirror में हम देखते हैं, इसको भी बिल्कुल आपने वैसे ही बनाना है। तो आप पहले एक प्रिंसिपल एक्सिस ड्रॉ करेंगे, स्केल से एक लाइन ड्रॉ करेंगे और आ, कितना भी आपको फाइव सेंटीमीटर लेना है, सिक्स सेंटीमीटर लेना है, कितना भी आप रेडियस लेकर आप एक अगर पॉइंट आप ये ले रहे हैं तो आपको कन्वेक्स मिरर जो है वो ड्रॉ करना है। और कन्वेक्स मिरर में ये वाली जो साइड है वो क्या होगी, पॉलिश्ड होगी। ठीक है, तो ये अगर पॉइंट यहाँ पर आपने कंपास रखी थी तो ये है सेंटर ऑफ कर्वेचर और ये पोल है तो इनके बिल्कुल सेंटर में स्केल से मेज़र करके आपने लेना है प्रिंसिपल फोकस। फोर रेज हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। पहली रे वो लेते हैं जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है हमारा, तो एक रे जो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आती है, रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर पड़ती है वो, तो वो यहाँ पर रिफ्लेक्शन के बाद कहाँ जानी चाहिए, प्रिंसिपल फोकस में से जानी चाहिए। लेकिन प्रिंसिपल फोकस तो अंदर की साइड है, जो पॉलिश्ड सरफेस है, पॉलिश्ड साइड पर है, तो वहाँ से तो रे जा नहीं सकती है। लेकिन लगता ऐसे है रिफ्लेक्शन के बाद कि ये वहीं से आ रही है, तो आप कैसे दिखाओगे, लगने वाली चीज़ को आप कैसे दिखाओगे? तो आप स्केल लोगे अपना प्रिंसिपल फोकस और ये जो पॉइंट जहाँ पर कि इंसिडेंट हुई है रे, उन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए इस पीछे अंदर वाली जो पार्ट है उसको आप डॉटेड शो करोगे और उसके बाद आपने बाहर की तरफ सॉलिड लाइन बना देनी है। तो ये हमारी रिफ्लेक्टेड रे है। ठीक है, जो लग ऐसे रहा है कि प्रिंसिपल फोकस में से होकर आ रही है। तो ये हमारी फर्स्ट रे है जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल जाती है, रिफ्लेक्शन के बाद ऐसे लगता है कि वो प्रिंसिपल फोकस में से आ रही है। अब हम दूसरी रे लेते हैं जो कि प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी, ये पोल है, प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी, लेकिन प्रिंसिपल फोकस तो अंदर की साइड है, तो आपने यहाँ भी बिल्कुल वैसे करना है, यहाँ से लाइन आपको बिल्कुल सॉलिड ड्रॉ करनी है और अंदर जाकर आपने इसको डॉटेड ड्रॉ कर देना है। ठीक है, दोबारा से देखिए आप कि यहाँ से आपको ये सॉलिड और अंदर डॉटेड प्रिंसिपल फोकस में से जाएगी, लेकिन प्रिंसिपल फोकस में से ये जाएगी तो उसके बाद ये क्या होगा, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाएगी। तो अंदर ये गई नहीं है रे, लेकिन हमें लग रहा है कि ये प्रिंसिपल फोकस की तरफ जा रही है, अप्रोच कर रही है ये रे, और जब वो रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर पड़ती है तो उसका रिफ्लेक्शन हो जाता है और रिफ्लेक्शन के बाद वो प्रिंसिपल फोकस के, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती है। ठीक है, ये है हमारी सेकंड रे जो कि प्रिंसिपल फोकस की तरफ अप्रोच करती है और रिफ्लेक्शन के बाद वो प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल हो जाती है। ये हमने दो रेज डिस्कस कर ली। अब हम थर्ड रे डिस्कस करते हैं इसमें।
जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर में से पास होगी। यहाँ फिर सेम चीज़ है, सेंटर ऑफ कर्वेचर अंदर की तरफ है। पोल दिखाना ज़रूरी नहीं है, बट आप दिखा दोगे तो ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि इससे आप मेज़र कर लेते हो आराम से। और जब आपको पता ही है कि ये पोल है, यहाँ से आपको सेंटर ऑफ कर्वेचर की डिस्टेंस मेज़र करनी है, तो आप इसको शो ही कर दो तो ज़्यादा अच्छा है। ये प्रिंसिपल एक्सिस है हमारा, ये जो लाइन है, ठीक है। तो वो रे लेनी है अब हमें जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ अप्रोच करेगी, क्योंकि वो पास तो हो नहीं सकती उसमें से। Centre of curvature is towards polished surface, ठीक है, पॉलिश्ड साइड। तो बिल्कुल वैसा ही करना है जैसे हमने प्रिंसिपल फोकस के लिए ड्रॉ की थी लाइन, कि सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ हमें जो है डॉटेड शो करनी है और ये हमें इधर से सॉलिड दिखानी है, ठीक है। ये रे जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ अप्रोच कर रही है, अप्रोच कर रही है सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ बिल्कुल, लेकिन जैसे ही ये रिफ्लेक्टिंग सरफेस पर पड़ती है मिरर की, वहाँ से इसका रिफ्लेक्शन हो जाता है और ये उसी डायरेक्शन में बिल्कुल वापस आ जाती है, ठीक है। ये है हमारी third ray that is approaching towards या directing to directed towards centre of curvature. अब है फोर्थ रे जो कनकेव मिरर की तरह से ही बिल्कुल सिंपल है, और वो कहाँ जाती है, पोल पर वो इंसिडेंट होती है, पोल पर इंसिडेंट होगी ये रे, और जितना ये इंसिडेंट एंगल है उतना ही बनाते हुए रिफ्लेक्टेड एंगल बनाते हुए ये रिफ्लेक्ट हो जाती है, वापस आ जाती है। अब ये जो हमने चार रेज डिस्कस की हैं, इनमें से आप कोई भी दो रेज ले सकते हो, और जहाँ पर वो रेज आफ्टर रिफ्लेक्शन मिलेंगी या हमें लगेगा कि वो वहाँ पर मिल रही हैं, या तो एक्चुअल में मिलेंगी या मिलती हुई लगेंगी, तो उस पॉइंट पर हमें इमेज की पोजीशन मिल जाएगी, वो इमेज की पोजीशन होगी। और वहाँ से हमें ये भी पता चल जाएगा कि जो हमारी इमेज है वो सीधी बनी है या उल्टी बनी है, इमेज आ, कैसी बनती है वो हम जब कनकेव मिरर के सामने ऑब्जेक्ट को अलग-अलग पोजीशन पर रखेंगे और उनके Ray Diagrams देखेंगे तो मैं आपको एक्सप्लेन करूँगी कि जो इरेक्ट इमेज यानी कि सीधी इमेज कब बनती है और जो रियल इमेज या वर्चुअल इमेज, ठीक है। इरेक्ट के साथ आप इन्वर्टेड लिखेंगे, इरेक्ट इमेज बनी या इन्वर्टेड, इरेक्ट मतलब सीधी, अगर आपने ऑब्जेक्ट ऐसी रखी थी और इमेज भी ऐसे ही बनी है तो वो इरेक्ट है, लेकिन अगर इमेज ऐसे बनी है तो वो इन्वर्टेड है, ठीक है। इरेक्ट क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, ठीक है, तो अगर ऑब्जेक्ट ये है और इमेज भी ऐसे ही बनी है बिल्कुल ऊपर की साइड तो वो इरेक्ट है, लेकिन इन्वर्टेड कब है? अगर वो ऐसे बनी है। ठीक है, तो आप इसको समझने के लिए देखिए, अगर आपकी ऑब्जेक्ट ये है, अगर इमेज भी इधर ही कहीं बन रही है तो इसका मतलब वो इरेक्ट है, क्योंकि हमने ये वाला पॉइंट से रेज ली थी ना। ठीक है, और जहाँ ये जो रेज रिफ्लेक्शन के बाद मिलेंगी वो पॉइंट हमें इमेज की पोजीशन बताता है। तो इस पॉइंट पर अगर वो यहाँ पर रिफ्लेक्टेड रेज मिली है तो ये इमेज हो गई, तो दोनों बिल्कुल सेम तरह से हैं। ठीक है, तो ये दो ये इरेक्ट इमेज है, लेकिन अगर रिफ्लेक्टेड रेज यहाँ नीचे मिलती हैं कहीं पर तो ये इमेज कैसी होगी? इन्वर्टेड इमेज होगी। ठीक है, तो इरेक्ट है या इन्वर्टेड है, ऐसे ही रियल है या वर्चुअल है। रियल और वर्चुअल का तो आपको कनकेव और कन्वेक्स मिरर के जो Ray Diagrams हम बनाएंगे डिफरेंट पोजीशन लेकर ऑब्जेक्ट की, वहाँ आपको बिल्कुल अच्छे से ये समझ आ जाएगा। ठीक है, और आपको और क्या देखना होता है कि इमेज बनी किस जगह पर है, आपने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा था और इमेज जो है वो कनकेव मिरर के सामने या उसके पीछे कहाँ पर बनी है। ठीक है, तो ये पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप जब तक इसको अच्छे से समझिए और I request you to draw these ray diagrams, these four rays for concave mirror as well as for convex mirror. अगर आप पेपर पर खुद से कंपास, स्केल एंड पेंसिल का यूज़ करके इन चारों तरह की रेज को ड्रॉ करके देखोगे और कोई एक पॉइंट लेकर चलोगे तो I am sure कि आपको अपने आप से ही पता चल जाएगा कि इमेज कहाँ पर बनी है, इरेक्ट बनी है या इन्वर्टेड बनी है। आप उसको आसानी से, फिर आपको जो नेक्स्ट वीडियो है वो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगी, उसमें आपको कोई भी डाउट नहीं आएगा। इसमें भी अगर आपको कोई डाउट है तो प्लीज़ आप मेरे से पूछ सकते हो। ओके।